इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की जो सेक्रेटरीज़ हैं उनके इजलास में शरीक होने के लिए वो दुशंबे जा रहे हैं और वहाँ तेईस और चौबीस तारीख को मीटिंग है और अजित डोभाल वहाँ पे India से पहुँच रहे हैं।
हम्म।
और मुलाकात नहीं होगी अभी तक गालिबन।
मुलाकात होगी क्या डॉक्टर? सही।
डॉक्टर मुईद यूसुफ ने डिनाई किया इस बात को। लेकिन एक बात जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे वो ये है कि जो बात की गई है मोदी सरकार की तरफ से, और वो बात ये की गई है कि 24 तारीख को इनवाइट किया है उन्होंने ये जो इत्तेहाद बनाया था वहाँ पे महबूबा मुफ्ती साहिबा ने, और महबूबा मुफ्ती साहिबा के साथ जो है वो फिर फ़ारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, ये सारी जो शख्सियात हैं, ये आठ जमातों ने जो इत्तेहाद बनाया था, इनको दावत दी है नरेंद्र मोदी ने।
हम्म।
और इसके बारे में ये बात की जा रही है कि ये अमेरिकन्स की तरफ से उनसे कहा गया है कि आप जो है वो चूँकि चाइना के अगेंस्ट जो बयानियाँ ज़ाहिर अमेरिका ने लेके चलना है आगे वो इंसानी हकूक़ के हवाले से, और उसमें चूँकि जी सेवन को डी टेन दस डेमोक्रेट्स का नाम देना है, तो इसलिए अमेरिकन इंटरवेंशन हुई है, जिसके बाद ये गुपकार जो जमातें हैं, गुपकार डिक्लेरेशन जिन्होंने साइन किया, इसमें महबूबा मुफ्ती साहिबा गालिबन नहीं जा रही, और इसमें वो फ़ारूक अब्दुल्ला साहब को उन्होंने कहा है कि वो जाएं और शरीक हों।
हाँ।
और ये अमेरिकन इंटरवेंशन पे हुआ है। ये अमेरिका की तरफ से बात की गई है कि 370 के ऊपर और 35 ए के ऊपर आप जो हैं वो मामलात को हल करें, इंसानी हकूक़ के मामलात को। और इसके ऊपर लेकिन मोदी सरकार कितने संजीदा हैं, क्योंकि ये काम दिया गया है अजित डोभाल को, अजित डोभाल को ही काम दिया गया, और अजित डोभाल अब कैसे ये महबूबा मुफ्ती और जो फ़ारूक अब्दुल्ला साहब हैं, फ़ारूक अब्दुल्ला साहब उमर अब्दुल्ला साहब के वालिद हैं, उमर अब्दुल्ला भी वज़ीर आला रहे हैं, फ़ारूक अब्दुल्ला भी वज़ीर आला रहे हैं, और उनके वालिद जो शेख अब्दुल्ला हैं वो मकबूजा कश्मीर के पहले वज़ीर आज़म, पहले वज़ीर आला नहीं होते थे, वज़ीर आज़म होते थे मकबूजा कश्मीर के, तो वो वज़ीर आज़म भी रहे हैं।
हम्म।
तो इसी तरह से महबूबा मुफ्ती जो हैं वो भी वज़ीर आला रही हैं, और ये तमाम शख्सियात गिरफ़्तार हो गई थीं पाँच अगस्त से कुछ पहले या पाँच अगस्त के बाद 2019 के बाद, और उसके बाद 2020 में किसी को साढ़े सात माह, किसी को एक साल, किसी को सवा साल इनको आज़ाद किया गया। अब इनको चौबीस तारीख को बुलाया गया बगैर एजेंडे के। और इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इस पे अचानक भारत के अंदर जो है बड़ी इसको हैरत से देखा जा रहा है कि ये क्या 370 को वापस लेने की बात हो रही है, 35 ए की बात हो रही है, और इसमें फिर ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस किधर है, एक इसमें शबीर शाह किधर है, इसमें यासीन मलिक किधर है, इसमें मीरवाइज़ उमर फारूक किधर है, इसमें जो है सैयद अली गिलानी किधर है, यानी ये वो इक्यानवे साल सैयद अली गिलानी और शबीर शाह जो है वो उनकी बत्तीस साल उन्होंने जेलों में काटे हैं, और यासीन मलिक जो है उन पर इतना तशद्दुद हुआ कि उसके नतीजे में उनकी एक साइड जो है वो मफलूज हुई। ये सारी शख्सियात जेलों में, और सैयद अली गिलानी जिनकी जब कश्मीर की तारीख लिखी जाएगी तो इन लोगों के नाम होंगे, मीरवाइज़ उमर फारूक, इनके वालिद को शहीद कर दिया गया।
बेशक बेशक।
तो बात यह है कि अब ये तमाम शख्सियात जो हैं ये तो हैं नहीं, और ये जो गिरफ़्तार हैं और ये उन्हीं पाबंदियों में, तो इनके बगैर तो एक ये तासुर भी बन रहा है कि इनको डिस्क्रेडिट तो नहीं करना कहीं मोदी साहब ने कि इनको कुछ लोगों को आपस में लड़वाने के लिए या उनको बदनाम करने के लिए कि देखें जी इनका तो हमारे साथ मामला चल रहे थे, और फिर उसके नतीजे में कश्मीर के अंदर एक उनके जो रिटायर्ड जज हैं, उन रिटायर्ड जज प्रकाश देसाई, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज, उनका उनको जुम्मा ये लगाया गया है कि जी आपने जो है वो यहाँ पे सीटें बढ़ानी है कश्मीर की, और कश्मीर की मकबूजा कश्मीर में 107 से 114 सीटें करनी है, तो 114 सीटें करनी है तो इसका मतलब है वो डेमोग्राफी चेंज करनी है।
हम्म।
ये वही मामला है जो फ़लस्तीन के अंदर है कि जी वहाँ पे लाके आप आबादकार बना दें बहुत सारे और फिर मुसलमान या फ़लस्तीनी जो हैं वो अकलियत में हो जाएं।
हम्म।
तो ये सारा का सारा क्या ट्रैप है अमेरिका की तरफ से। ये जो बात मैंने कुछ लोगों से की और India में भी वो ये तसव्वुर कर रहे हैं कि ये अमेरिकन इंटरवेंशन हुई है कि जी आप इस इंसानी हकूक़ के मामले को हल करें, क्योंकि और दूसरी बात यह है कि मुसलमानों का चूँकि मामला है, मैंने कहा ना ये मार्का हक बातिल भी हो सकता है मुस्तकबिल में, चीन के साथ, चीन और रूस के साथ हो रहा है और वो वहाँ पे शिंग शिंगयांग के अंदर उठा रहे हैं मामला मुसलसल मुसलमानों के हवाले से अमेरिकन, तो उसमें फिर ये मुसलमान बिल्कुल ही कश्मीर के अंदर अगर ये सूरत हाल बनी रही तो ये फिर बाइडन इंतज़ामिया के लिए एक सवालिया निशान होगा।
बिल्कुल। सवालिया निशान होगा।
अच्छा, चाइना की बात आई, मैं आपको एक बात सिर्फ यहाँ पे और यहाँ पे करता चलूँ कि ये जो दो।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म, आप यहाँ से ये वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। तो दोस्तों पाकिस्तानी मीडिया जो 24 तारीख को जम्मू कश्मीर में एक सर्वदलीय मीटिंग होने वाली है, इसमें मोदी सरकार ने सभी जितने भी कश्मीर में ग्रुप हैं, छोटे मोटी पार्टीज़ हैं जिसे गुपकार ग्रुप नाम से जाना जाता है, उन सभी को बुलाया है, उसके साथ मीटिंग होनी है। उसको लेकर यहाँ पर पाकिस्तानी मीडिया में काफ़ी चर्चे हो रहे हैं और पाकिस्तानी मीडिया में इस तरीके की बातें हो रही हैं जैसे कि आर्टिकल 35 ए और धारा 370 हटने वाली है। इस तरीके की कुछ सोच यहाँ पर पाकिस्तानी मीडिया में दो तीन दिन से मची हुई है। और यहाँ पर डॉक्टर घोंचू ने तो हद पार कर दिया। डॉक्टर घोंचू यहाँ पर कयास लगा रहे हैं, डॉक्टर शाहिद मसूद बोल रहे हैं कि अमेरिका के कहने पर ये सब हो रहा है, ह्यूमन राइट्स और ये और वो फलाना ठिकाना। मतलब आप समझ सकते हो, ऐसा अमेरिका इंडिया पर प्रेशर डालेगा और इंडिया ऐसी मीटिंग करेगा। मतलब पाकिस्तानी मीडिया पाकिस्तान से ही मतलब इंडिया को कंपेयर करती है। ऐसा पाकिस्तान कर सकता है, इंडिया नहीं कर सकता। इंडिया अमेरिका का प्रेशर पे ये सब चीज़ें नहीं करता। इंडिया ने अमेरिका से पूछकर आर्टिकल 35 ए और आर्टिकल 370 नहीं हटाया था। मतलब पाकिस्तानी मीडिया की सोच ये है कि ये सब अमेरिका के कहने पर हो रहा है। तो दोस्तों पाकिस्तान ये आपको पता होगा दोस्तों, जम्मू कश्मीर में बेसिकली होना क्या है, जो आबादी बढ़ी है, एक्सटेंड हुई है, उसका एक बार फिर से सेंसस होगा और सीटें बढ़ेंगी। और उसके बाद जो जम्मू कश्मीर जो नई यूनियन टेरिटरी बनी है वहाँ पर इलेक्शन होने की तैयारी हो रही है। तो बेसिकली फंडा यही है, इस बात की मीटिंग हो रही है एज अ इंडियन रिपोर्ट। लेकिन पाकिस्तानी रिपोर्ट तो बिल्कुल टोटल ही अलग बता रही है। पाकिस्तानी रिपोर्ट कल आपने मैंने एक वीडियो डाला, उसमें जफ़र हिलाल इसी तरीके की बातें हो रही थी। तो आज ये डॉक्टर शाहिद मसूद इस तरीके की बातें कर रहे हैं। इनका यही कयास है कि मोदी शायद कुछ ना कुछ आर्टिकल 35 है और ये 370 हटा देगा। मतलब ये तो पॉलिटिकल सुसाइड होगा मोदी गवर्नमेंट के लिए, अगर ऐसा फैसला लेने के बाद अगर वो वापस रीबैक होते हैं और रीबैक करते हैं ये आर्टिकल 35 और 370, तो डेफिनेटली पॉलिटिकल सुसाइड होगा ये। हालांकि अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कांग्रेस के एक लीडर थे दिग्विजय सिंह, उन्होंने बोला था कि हम अगर सत्ता में आए तो हम इस बारे में सोचेंगे ज़रूर, ऐसा उन्होंने बोला था एक ट्विटर की स्पेस चैट के दौरान। तो दोस्तों ये पाकिस्तानी मीडिया है, इनका सोचना ऐसा बनता भी है, सोचने में तो पैसे लग नहीं रहे, तो ये तो ये बे, बे मतलब की चीज़ें सोचेंगे और अपने आप को कंफ्यूज करते रहेंगे। वैसे भी ये बड़ा कन्फ्यूज़न से भरा कन्फ्यूज़न से भरा बंदा है, ये बात करता है कुछ और तुरंत डिस्कशन होने लगता है कुछ और। तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद।